वेलो स्टुडेंट्स आइम एल साइन्स टीचर ओफ क्लास 6 तोड़े विल टू एक्सराइज बेटा ठीक है हमने चैप्टर नमपर ये 8 एक्सप्लेइन किया था चैप्टर नमपर 8 और अब हम इसकी क्या करेंगे बेटा एक्सराइज करेंगे एक्सराइज है हमारी 8 तिक दा आपको नहीं चैपट्स चैप्टि देया है ने ậंगे शाची आपको एक लिवा घ्सकी करेंडेıs 1 उकल और पान हाँ नहीं परने डेजर्टन होता है डस्व स् reasoning बर्फील मत्रेजा। तो जो वाटर में लिफ्स करते हैं उनको हम क्या कहते है है हाइड़ोफाइट सेकेंड हमारा है वीच ओफ दा फॉलोइंग इस एन एक्वाटिक हैबिट हैबिट किसको कहते है जो जलिये हो ना तो यहां ओप्संस दिये गए है रिवर फोरेस्ट मांटेन प्लेन है तो देखो इसका रिवर में वाटर होता है जबकि फोरेस्ट में क्या होते है प्लेन होते है प्लेन एरिया में थोड़ी ग्रास बगरा होती है मांटेन में परवत होते है तो यह इसका राइट जो ओप्संस होगा वो क्या होगा आपका रिवर थर इज बीच ओफ फोलोइंग इस नोड और an abiotic component इसमें आपको abiotic components आपको बताना है जो नहीं है इसमें, छीए, light plants, temperature, soil, आपको पता है ना, no living things क्या कहलाती है, abiotic कहलाती है, तो इसमें plants living things है, तो इसका जो right options होगा, वो क्या होगा, plant, which of the following are biotic components, जो हमारे living things होते है, consumer living things में आते है, producer भी और decomposer भी, तो all of these का correct options होगा, which of the following are producer, तो इसमें producer कोन से होते हैं, जो अब मतलब producer का मीन समझ रहे हैं, जो अपना भोजन, मतलब क्या करते हैं, self-prepare करते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, producer, तो यहां पर green plant ऐसे होते हैं, जो अपनी food को क्या करते हैं, self-prepare करते हैं, तो इसका जो right options होगा, वो क्या होगा, green plants, next exercise हमारी है, fill in the blanks, fill in the blanks, तो यहां पर आपको first options में space दिया था, is a place where an organ is living and a florist, तो मतलब एक, इसमें आपका जो options आएगा, वो क्या आएगा, habitat, habitat, मतलब निवास थान एक ऐसी जगह होती है, living organism के लिए, जहां पर वो अच्छी तरीके से फलता फूलता है, second है, animals and plants give on land, have, तो वो क्या कहलाते हैं, terrestrial, t-e-r-e-s, t-r-i-a-l, terrestrial, habitat कहलाता है, third है हमारा aquatic animal have to breathe, तो aquatic animal जो होते हैं, उनके पास क्या होता है, breathing के लिए, gills होते है, fourth है, lighting of welcoming activity causes fire, यह fire को वजा से होती है, moving air is called wind, और यहां पर our plants and leaves in water, जो water में लेते हैं, उनको हम क्या कहते है, aquatic, okay, बेटा, next exercise हमारी है, write T for true and false for false statement, ठीक है, जो हमारी यह statement दी गई है, उनके लिए हमें true false करना है, तो first है हमारी omnivores eat both plants and animals, है न, यह statement क्या हुए हमारी true, there is no relation between biotic and biotic components, होता है relation, तो इसलिए यह statement हमारी क्या हुए, false, hydrophytes plants live in our or near water, तो यह हमारी क्या हुए, true, है न, bacteria and fungi are decomposers, true, consumer are called the producer, consumer are called producer, false, more than 70% of earth surface is covered by water, true, है न, wind help in pollination and sheet dispersal, तो true, यह statement भी true है, carnivores eat both plants and animals, तो यह statement क्या है हमारी, false, ठीक है बेटा, अब इसके बाद जो हमारी exercise है, D है, match of the following, यहां column A, column first है, यहां column B है, वो sorry second है, तो आपको यहां पर मिलानी है, तो देखो, जो first number है, आपका, वो क्या होता, habitat, habitat किसे related to the relation, location in environment, terrace means क्या होते है, land, क्योंकि वो वहां पर रहते है, aqua means क्या होते है, aqua means होते है, water में रहने वाले, hydrophytes क्या होते है, plants living in or near water, है ना, non living things क्या होते है, यह होते है, non living things में abiotic components of habitats, ठीक है बेटा, आप आपको यह अपनी exercise, नोट बुक में करनी है, और इसके बाद हम exercise E और F कराएंगे, okay thank you.